नमस्ते, मेरे चैनल में आप सबका स्वागत करती हूँ। आज मैं बनाने वाली हूँ Til ke laddoo। इसके लिए हमें चाहिए तिल और थोड़ा सा हम तिल को रोस्ट करेंगे इस तरह से, जब तक कलर चेंज ना हो जाए तब तक इसे ऐसे रोस्ट करते रहो। थोड़ी देर के बाद तिल जो है हल्का सा कलर चेंज हो जाएगा। तो देख सकते हो हमारा तिल जो है कलर चेंज हो गया। इसे हम अभी एक बॉल में ट्रांसफ़र करेंगे। इस बॉल में डालने के बाद यहाँ फिर से हम कढ़ाई को गरम किया और इसमें एक कटोरे गुड़ लिया है और थोड़ा सा हल्का सा पानी गुड़ गुड़ को हम अच्छे से घुलने देंगे। घुलने के बाद हम थोड़ा सा उबाल आने देंगे। इसके बाद आप चेक कर सकते हो एक कटोरे में थोड़ा सा पानी दे के एक बूंद गिरा के चेक कर सकते हो गुड़ को। जब तक मेल्ट ना हो जाए तब तक इसे ऐसे ही चलाते रहना है। तो देख सकते हो हमारा गुड़ जो है धीरे धीरे से पक रहा है। तो हमारा गुड़ जो है पूरी तरह से रेडी है। चेक करके देखेंगे गुड़ जो है बैठ गया है अच्छे से, तो इसका मतलब है हम अभी तिल को ऐड करेंगे और इसे भी हम अच्छे से मिक्स करेंगे। जब तक अच्छे से मिक्स ना हो जाए तब तक। और अच्छे से मिक्स होने के बाद इसे थोड़ा सा ठंडा होने देंगे, ज़्यादा ठंडा नहीं रखना है। गरम रहते ही आप आपको इस laddoo को बना देना है। हाथ में थोड़ा सा ऑयल लगा के इसे हम इस तरह से laddoo बना देंगे। तो अभी बहुत गर्म है, इस तरह से थोड़ा थोड़ा करके आप बना सकते हो। तो मैंने एक laddoo बना लिया है। मैंने सभी laddoo को अच्छे से बना लिया है, देख सकते हो। थोड़ा ठंडे होने के बाद अच्छे से शेप दे पाओगे।
तो देख सकते हो मेरा laddoo जो है बिल्कुल रेडी हो गया है। अगर मेरा वीडियो अच्छा लगा हो तो लाइक एंड सब्सक्राइब ज़रूर करें। फिर मिलेंगे नेक्स्ट recipe के साथ नेक्स्ट वीडियो में। आज के लिए यही तक है।